आर्पी भारत केवल खबरें और कुछ नहीं नमस्कार मैं वो अंजली आर्प भारत में आपका स्वागत करती हूँ तो जली जलते हैं आज की किसी मुख्य कबर की हो धनबाद में एक और बड़ी घटना होने से बच गई हिल टॉप आउटसोर्सिंग के प्रबंदग के भाई राजेश यादव को जेमेम यूवा मोर्चा के अध्यक्ष सूरज चोहान पर फाइरिंग करने का रोप लगा गए हलाकि इस गटना में राजेश कुमार यादव बाल बच गए गटना के बाद केंदुआडी पुलिस मामले की जाँच में जुट गई है केंदुआडी थाना चेतर के गोसाईडी मोर के पास राजेश यादव अपनी बुलेरो गाड़ी बनवा रगा था तभी वही सूरज चोहान अपने तीन चार साथियों के साथ पहुँचे और राजेश के च्छाती पर बंदूग तांती और एक राउंड फाइरिंग कर दी हलाकि फाइरिंग मिस होने के कारण राजेश बाल बाल बच गए इसके बाद फिर से दोनों के बीच हाता पाई होने लगी जिसमें सूरज ने फिर फाइरिंग कर दी जो फिर से मिस हो गई जिसमें राजेश बच गए और अपराधी वहां से भागने में कामियाब हो गए गटना की सूचना पर केंदुआडी पुलिस वा वहां लगे सीसी टीवी कैमरे की जांच कर रही है वही धान अपरबारी ने कहा कि गटना की जांच की जा रही है जांच की बाद ही कुछ कहा जा सकता है वही पुलिस गोली चलने से भी इंकार कर रही है गतना में बाल बाल बचे बुक्त बोगी राजश कुमार यादव ने बताया कि जेमेम युवा मोर्चा के नेता सूरच चौहान पूर्व में भी आउटसोर्सिंग में आंदोलन रंगदारी की मांग कर रहा था तभी सूरच ने जान समाने की धंकी दी थी आज सुबा ग्यारा बजे से गारी बनवा रहे थे तभी अच्छानक सूरच चौहान अपने साथियों के साथ आया और मेरे उपर पिस्टल रखकर फाइरिंग कर दी हलाकि फाइरिंग मिस होने के कारण गोली नहीं चली और फिर राजेश यादफ के बीच धका मुक्की भी हुई सुरच चौहान इस दोरान भागने में कामयाब हो गए वहीं पूरे मामले के शिकायत केंदुआडी ठाने में दी है धनबाद से अजद कुमार की रिपोर्ट कितने लोग थे जिससे हो रहा था कितने लोग थे कि अध्यार उथार भी या निक्यों पर दोर्ट को लेकर किस बाद से सामने आ रही है अभी एक घंटा पहले लगभग टाइम क्या था मतलब वही ग्यारा बज रहा था हम सर्फू मिस्तरी के गरेज में जाके अपना गारी बलेरो का सेल्फ का काम करवाने के लिए गए थे मेरी ड्राइबर भी था हम भी था हम मोतर साइक्ल से गए था हम उसником बोले तुम बड़ो हमार है हम गए जाकर Михौ को बोले जाकर का इक बड़का उधर से आया ओっぱ पर भाग के लिए उसके बाद में हम को थोड़ा से एक्टिवीटी लगा कि यहां पर कुछ है तो हम वाब मोर्चाइकल गुमा के निकल ले ले तब तक सूरच चोहान आया और छाती में सता के गोली फायर किया लेकिन फायर मिस होने के कारण हम बचे फिर हम उसको ठेल करके सर और सोर्सिंग में रंगवाजी को लेकर के हमको और मेरा भाई संतोस यादव जो हिल्टोप हायराज का परवंधक है मेनेजर के रूप में वहाँ पर उसको हम लोग दोनों से रंगवाजी का बद में सत्तर हज्या रुपया का मांग गिया बोला अगर पैसा नहीं दोगे त काच दिन के अंदर टार्गेट दिया कि पाच दिन में गोली मार देंगा